आज हम लेके आए आपके लिए कि किस तरह से हमें कुछ इंफॉर्मेशन मैथमेटिकल दिए गए हैं और कुछ मिसिंग इंफॉर्मेशन, तो on the basis of given information जो दूसरे जो अननोन है, जो मिसिंग इंफॉर्मेशन है, कैसे उसको कैलकुलेट करेंगे। और अक्सर ये ट्रेडिंग अकाउंट बनाते समय या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते समय हमें सामना करना पड़ता है। तो आज हम देखेंगे किस तरह से वो कौन सा ट्रिक है कि हम लोग फटाफट अपना मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके जो रिक्वायर्ड आंसर है उसको हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो कई बार जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं ट्रेडिंग अकाउंट बनाते समय, कभी कॉस्ट दिया है तो सेल नहीं पता है, सेल दिया है तो कॉस्ट नहीं पता है, फिर जीपी दिया, क्योंकि आपस में जो रिलेशनशिप है, ये रिलेशनशिप में है उसमें एक मिसिंग होता है, उसी मिसिंग को हमें फाइंड आउट करना है। तो हम लोग आज इसके जो मैथमेटिक्स है हमने नोट कर दिया कि मैथमेटिक्स क्या है, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते समय उस मैथमेटिक्स में हम लोग बात करें। तो कई बार बड़ा छोटी चीज होते हुए हम लोग कर नहीं पाते हैं। जैसे तीन टर्म का यूज करते हैं, ऐसा कि हम जानते हैं कि trading account is the part of final account. और ट्रेडिंग अकाउंट से ग्रॉस रिजल्ट पता लगता है, यानी Gross Profit या ग्रॉस लॉस पता लगता है। जब जब हम लोग बिजनेस में प्रॉफिट की बात करेंगे तो तीन टर्म बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब प्रॉफिट की बात आती है तो एक टर्म हम लोग यूज करते हैं कॉस्ट के लिए, शॉर्ट में हमने सी डिनोट कर दिया है, और एक बात आती है प्रॉफिट के लिए, और एक और बात आती है सेल के लिए। ये तीन टर्म बड़े अहम है। अगर हमें व्यावसायिक प्रॉफिट के बात करनी है तो जानना होगा कॉस्ट कितना है। जब कॉस्ट पता लग गया, अगर प्रॉफिट जानना है तो ये जानना होगा कि सेल कितना है। अगर सेल मालूम है, कॉस्ट मालूम है, तो फिर ये पता करना होगा प्रॉफिट कितना है। तो ये तीन टर्म बड़े इंपॉर्टेंट है। तो कभी तो कॉस्ट मालूम होता है, ये सेल मालूम होता है तो प्रॉफिट नहीं मालूम होता, कभी प्रॉफिट मालूम होता है, कॉस्ट मालूम है तो सेल नहीं मालूम होता। यानी तीनों टर्म में से कोई ना कोई एक मिसिंग है तो बड़े आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। तो देखते हैं आज इसी पर हम बात करते हैं कि सवाल का मोड किस तरह से होगा, क्या मालूम है और क्या मालूम नहीं है। देन जो मिसिंग आइटम है उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे on the basis of given information. तो कई मेथड्स हैं, उनमें से चंद मेथड्स हम लेकर आए हैं ताकि आपको फायदा हो सके। एक पहला है, हमें पता है cost of goods sold, suppose करो गिवन दिया हुआ है, किसी क्वेश्चन में ऐसा हो सकता है कि cost of goods sold दिया है, Gross Profit परसेंटेज में है लेकिन सेल पर दिया है, बट सेल इज अननोन। कमाल की बात है, कॉस्ट हमें पता है, Gross Profit का परसेंटेज पता है, लेकिन ये परसेंटेज किस पर है, सेल पर है, लेकिन सेल तो हमको पता ही नहीं है, बट सेल क्या है, अननोन है। तो जब सेल अननोन है तो क्या करना है, कॉस्ट नॉन है, सेल अननोन है, लेकिन प्रॉफिट सेल पर दिया है। तो जो हमें पता है उस पर हम चाह रहे हैं कि इस परसेंटेज को शिफ्ट कर दें, डायरेक्ट जो हमें मालूम है उस पर निकालना चाहते हैं। ध्यान रखना कि कॉस्ट एक अलग फिगर हो सकता है और सेल एक अलग फिगर हो सकता है। नॉर्मली सेल का फिगर बड़ा होता है तो जो परसेंटेज आपको सेल पर दिया है और सेम परसेंटेज आप कॉस्ट पर लागू करोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि दोनों के साइज में फर्क पड़ता है। प्रॉफिट तभी पॉसिबल है जबकि amount of sale must be more than the amount of cost, तो ज़्यादा होगा, अब प्रॉफिट निकालना है। इसलिए कई बच्चे भूल करते हैं कि ये जो परसेंटेज दिया है इस परसेंटेज को सेल पर दिया है और सेल मालूम नहीं है लेकिन कॉस्ट मालूम है, तो इसी परसेंटेज को बच्चे कॉस्ट पर निकाल देते हैं, उनको लगता है कि सब बराबर ही, आंसर गलत हो जाएगा। तो हम देखते हैं कैसे करेंगे। तो इसमें सॉल्यूशन दिखाया गया है कि मेथड वन, पहला मेथड हम लोग लेके चलेंगे, शिफ्ट करेंगे, शिफ्टिंग का। ये जो परसेंटेज है Gross Profit का जो सेल पर दिया है उसको सेल से हम लोग शिफ्ट करेंगे कॉस्ट पर। क्यों करेंगे ऐसा? क्योंकि sale is unknown but cost is available in the question. तो जो अवेलेबल है हम उस पर शिफ्ट करके लेके आ रहे हैं तो इजी हो जाएगा। तो मेथड वन में है shifting of gross profit percentage from sale, sale से to cost of goods sold, इस पर शिफ्ट करना है। क्यों करना है? कॉस्ट पता है। तो स्टेप वन में क्या करेंगे, अगर केस ऐसा जब बॉक्स में देखना है ये, अगर ऐसा केस होगा तो हम लोग कैसे काम करेंगे। पहले काम करना है स्टेप वन में कन्वर्ट परसेंटेज, ये जो परसेंटेज दिया कन्वर्ट करना है इनटू सिंपल फ्रैक्शन। जैसा कि हम लोग सब जानते हैं, बचपन में पढ़ते हैं कि परसेंटेज को हम लोग फ्रैक्शन में चेंज करते थे और फ्रैक्शन को फिर हम लोग परसेंटेज में चेंज करते थे। तो मैथमेटिक्स का थोड़ा अपना बेसिक चीज़ें हैं। तो दिए गए परसेंटेज को हम लोग कन्वर्ट कर देंगे सिंपल फ्रैक्शन में, यानी परसेंटेज को बट्टा में, यानी बाई में बदल देंगे इसको। यू फाइंड जैसे हम कन्वर्ट करेंगे उसको फ्रैक्शन में तो इस फॉर्म में आएगा एक बट्टा एन के फॉर्म में। एन का मतलब यहाँ पर नेचुरल नंबर है। ये एन जो है वन टू थ्री फोर फाइव ये वेरी कर सकता है, और ऊपर वाला जो है कांस्टेंट, यहाँ ब्रैकेट में इंडिकेशन है वन कांस्टेंट, यानी जैसा है वैसे ही रहेगा, वन ही रहेगा। लेकिन नीचे वाला जो एन है ये वेरी करेगा, ये दो आ सकता है, तीन चार पाँच इस तरह से आता रहेगा। इसलिए नेचुरल नंबर का इंडिकेशन है, n represents the natural number and that is variable, change होता रहेगा। तो सबसे पहले हमने स्टेप वन में क्या किया, जो परसेंटेज है उसको हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया, यानी बट्टा में कन्वर्ट कर दिया, और कटाने उटाने के बाद वो इस फॉर्म में आ जाएगा। ये तो कांस्टेंट है वन, इसमें कोई भी नीचे नंबर आ सकता है, वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी आ सकता है। तो चलिए सबसे पहला स्टेप हम ये काम करेंगे। दूसरा स्टेप में काम करेंगे शिफ्टिंग दिस फ्रैक्शन।
ये जो फ्रैक्शन जो सेल पर था, अब उसको शिफ्ट करेंगे किस पर, कॉस्ट पर। सेकेंड स्टेप में shifting this fraction from sale to cost of goods sold. तो करेंगे तो कैसा होगा, ये वैसा ही रहेगा एन, लेकिन नीचे जो आपके नंबर आए होंगे उस नीचे नंबर में से वन माइनस कर देना है। जो कुछ वैल्यू आया होगा नेशनल का उसको माइनस कर देना है, एक कम कर देना है, और तब मल्टीप्लाई करके क्या रखना है इसको, cost of goods sold. बस आंसर हमारा आ जाएगा इस तरह से, बिल्कुल आंसर आ जाएगा। तो इतना कर लेंगे। अब ये कैसे करेंगे हम लोग, अब देखना ये पहला केस में है। अब जैसे मान लिया जाए, हमें मान लिया जाए कि कॉस्ट हमको पता है बीस हजार, कॉस्ट मालूम है, सेल हमको पता नहीं है, सेल नहीं मालूम, इसके अनुसार मैं बात कर रहा हूँ। और जीपी हमें पता है, परसेंटेज में दिया है, मान लो कि ये twenty percent on sales. In this given example जो परसेंटेज है ट्वेंटी परसेंट है किस पर, सेल पर, but sale is unknown, then how can we calculate twenty percent on sales where sales is unknown. तब क्या करेंगे, ये कॉस्ट पता है तो हम ट्राई कर रहे हैं कि ये जो सेल पर दिया है इस सेल वाले परसेंटेज को हम कहाँ शिफ्ट कर दें, कॉस्ट पर शिफ्ट कर दें। तो सबसे पहला स्टेप में क्या करेंगे, इस दिए गए परसेंटेज को हम लोग इस फॉर्म में लेकर आना चाहते हैं, फ्रैक्शनल फॉर्म में। तो ये जो परसेंटेज है, ये जो ट्वेंटी परसेंट हम इसको ऐसा कर सकते हैं और ये कटाने के बाद ये ऐसा आ जाएगा। देखिए कन्वर्ट हो गया, वन आ गया और नीचे एक नेचुरल नंबर आ गया, इस फॉर्म में आ गया, इस फॉर्म में आ गया। लेकिन अभी ये किस पर है, ये कॉस्ट पर है, सॉरी कॉस्ट पर नहीं है, सेल पर है। अब हमको सेल सेट कहाँ लेके आना है, इसको लेके आना है कॉस्ट पर। तो जैसे ही कॉस्ट पर लेके आना चाहेंगे तो इस, इस फॉर्म को नीचे वन माइनस कर देंगे इस तरह से, हम मल्टीप्लाई कर देंगे कॉस्ट से, हमारा आ जाएगा। अब आप शिफ्ट कर रहे हैं, देखिए कैसे आता है, एकदम आसान तरीका। तो निकाल सकते हैं जीपी इक्वल टू ये आ गया ऐसे, और इसमें से वन माइनस किया तो हो जाएगा ऐसे, और ये सेल यहाँ से हट के क्या हो जाएगा कॉस्ट। तो कॉस्ट हमारा कितना दिया था, इतना दिया था। कटा के देखिए आराम से कट जाएगा, बट्टा में कटाना आता है तो, तो सीधे ये आ जाएगा हमारा फाइव थाउजेंड Gross Profit. अगर चेक करना चाहेंगे कि भाई सेल का कैसे निकलता है? सेल का 20% निकालें तो इतना आना चाहिए, आज चाहे कॉस्ट का 1/4 निकाले तब भी इतना आना चाहिए। तो ज़रा देखना, ये है प्रॉफिट, सॉरी ये है कॉस्ट और ये है प्रॉफिट, दोनों आपस में जोड़ेंगे तो सेल निकल जाएगा। जरा चेक कर रहा है तो सेल हमारा कितना हो जाएगा, 25,000। कॉस्ट है प्लस प्रॉफिट। तो चेक करते हैं कि अगर इस सेल का हम निकाले होते, अगर हम सेल का निकाले होते 20% डायरेक्ट अगर सेल मालूम होता और उसका निकाले होते, देखिए इतना आता है कि नहीं। बिल्कुल आप निकाल सकते हैं जीपी इस सेल का कितना परसेंट, बिल्कुल ये आ जाएगा 5000। तो जिधर से आप चेक करेंगे वही आना चाहिए। अगर सेल का निकालते 20% तब भी वही आ रहा है, या आपने कॉस्ट का 1/4 कर दिया तब भी वही आ रहा है। बट जो गिवन केस है उसमें हमें सेल मालूम नहीं था, कॉस्ट मालूम था, इसलिए अपने टेक्निक के जरिए हमने इसको शिफ्ट कर दिया सेल से कहाँ, कॉस्ट पर हमने शिफ्ट कर दिया। तो सीधे निकाल लिया टर्निंग। अगर आप बार बार इसको प्रैक्टिस करते हैं तो ये ऐसे ही होना, ऐसे देखा हम कर सकते हैं। जो भी हमें कॉस्ट अमाउंट पता रहेगा सीधे कर लेंगे। तो दूसरा देखते हैं, इसमें एक और है, एक और क्वेश्चन। पहला में क्या था, कॉस्ट मालूम है लेकिन परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट सेल पर दिया है, तो हमने उसको कन्वर्ट कर दिया, कहाँ ट्रांसफर कर दिया, सेल से ट्रांसफर कर दिया था कॉस्ट पर, ऐसे कर दिया। अगर कहीं ये उल्टा हो कि हमें सेल पता हो, गिवन सेकंड में देखना, हमें सेल मालूम है ये पता है, लेकिन Gross Profit का जो परसेंटेज है वो कॉस्ट पर दिया हुआ, बट कॉस्ट इज अननोन। कमाल हो गया, परसेंटेज दिया है प्रॉफिट का कॉस्ट पर, लेकिन क्वेश्चन में कॉस्ट तो पता ही नहीं है। तो जब पता नहीं है तो पता है क्या, सेल मालूम है। तो आप चाह रहे हैं कि हम इसको सीधे ट्रांसफर कर ले किस पर, जो मालूम है सेल पर। तो सबसे बस वही स्टेप, जो परसेंटेज है उसे कन्वर्ट करते हैं सिंपल फ्रैक्शन में। तो जो हमारा दिया है Gross Profit परसेंटेज में कितना दिया है, जो भी दिया, चलो मान लेते हैं, एक एग्जाम्पल मानते हैं, Gross profit is 20% on cost. इसके हिसाब से कॉस्ट पर दिया है लेकिन सेल मालूम है, और सेल हमको पता है, मान के चलिए 20,000।
ये सेल मालूम है और कॉस्ट हमको पता ही नहीं है। अगर पता होता तब हम यहाँ पर निकाल सकते थे। अब सोच रहे हैं कि ये जो परसेंटेज दिया है कॉस्ट को, इसको शिफ्ट कर देना चाहते हैं सेल पर। तो सबसे पहला तरीका क्या है, ये जो परसेंटेज दिया है इसको हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो जैसे आप इस परसेंटेज को फ्रैक्शन में लाओगे तो ये ऐसे हो जाएगा, लेकिन अभी है किस पर, ये ऑन कॉस्ट, ये कॉस्ट पर ही है। हम चाह रहे हैं कि कॉस्ट से इसको हटा दें, तो जैसे हटाओगे ये देखना फॉर्म किसमें आ गया है, ये वन अपॉन एन के फॉर्म में आ गया है। लेकिन अब जब इसको चेंज करना है कॉस्ट से हटाकर सेल पर, तो ये हो जाएगा इतना, और इसमें देखना नीचे क्या है एन प्लस वन, तब ये किस पर चेंज हो जाएगा, सेल पर आ जाएगा, यानी एन प्लस वन कर दोगे तो ऐसे हो जाएगा ये, और यहाँ पर तब ये हो जाएगा ऑन सेल्स। तो एक बटा छः इंटू सेल हमारा कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड है। जो भी कटे, ये काटने के बाद जो भी आ जाएगा हमारा क्या निकल जाएगा, Gross Profit पता लग जाएगा। और जैसे ही Gross Profit मालूम होगा, कॉस्ट मालूम है, प्रॉफिट पता लग जाए तो क्या सेल नहीं निकल जाएगा, gross profit plus cost equal to sale, तो इस प्रकार ये भी निकल जाएगा। इस तरह कहीं भी सवाल आएगा कि परसेंटेज देख रहे हैं प्रॉफिट का किस पर है, कॉस्ट पर है, बट कॉस्ट नहीं मालूम है, सेल मालूम है, तो उसको वहां शिफ्ट कर लेंगे। अगर परसेंटेज हमारा सेल पर है लेकिन सेल नहीं मालूम है तो कॉस्ट तो मालूम है, तो कैसे कन्वर्ट कर लेंगे हम लोग सेल से फिर कॉस्ट को। इस प्रकार हमारे प्रॉफिट निकल जाएंगे। और जो मिसिंग है, सेल मिसिंग है, आप सेल निकालिए, कॉस्ट मिसिंग है कॉस्ट निकालिए, क्योंकि इसके हम फॉर्मूला जानते हैं। ये तीन जो इम्पोर्टेंट वर्ड है, इस तीन वर्ड में कॉस्ट है, प्रॉफिट है और सेल है। और इसका ये होता है, ये जो हमारा सेल होता है इसका है कॉस्ट प्लस प्रॉफिट, एक दो तीन, इसमें से कोई एक मालूम है तब तब फिर दिक्कत हो जाएगी, कम से कम दो तो मालूम जरूर रहेगा। जैसे ही कोई दो मालूम है तीसरा अपने आप निकल जाएगा। कॉस्ट मालूम है, प्रॉफिट मालूम है, दोनों को जोड़ देंगे तो सेल निकल जाएगा। अगर सेल मालूम है, कॉस्ट मालूम है, प्रॉफिट मालूम नहीं, तो सेल में से कॉस्ट माइनस कर देंगे, प्रॉफिट निकल जाएगा। अगर हमारा प्रॉफिट मालूम है, सेल मालूम है, तो सेल में से प्रॉफिट माइनस कर दो तो कॉस्ट निकल जाएगा। ये एक इक्वेशन जैसा बन गया, जो मिसिंग होगा आप उसको सेट कर लो with the help of equation, वो निकल जाएगा। तो इस प्रकार आप समझ गए कि जहां भी मिसिंग फिगर निकालना है मैथमेटिकल calculation करके, तो सीधे हम लोग डायरेक्ट, अब इतने करने हमने समझाने के लिए इसको लिखा है, वो तो सीधे अगर कोई कहता है कि भाई ये जो है 25% कितना आएगा, तो सीधे हम लिखना चाहेंगे इतना हो जाएगा, इस फॉर्म में आ जाएगा, और यहाँ सीधे मल्टीप्लाई के जिसको करना है डायरेक्ट निकल जाएगा उसका। एनीवे, तो उम्मीद है कि ये बात समझ में आपको आई होगी और इस तरह के जो मिलते जुलते सवाल आएंगे आप बिल्कुल आराम से बनाओगे। ये इस तरह का मैथमेटिकल कई जगह क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। हम लोग जब ट्रेनिंग अकाउंट बनाते हैं तो कुछ ऐसे सवाल आ जाते हैं, जितने शॉर्ट टाइप के सवाल होते हैं इस तरह के आ जाते हैं। फिर हम लोग पीएल अकाउंट में चलेंगे, वहाँ भी बात आएगी, तो वहाँ भी कई फॉर्मूला हमने पहले बता दिया है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन एक दूसरे, एक दूसरे मेथड के साथ मिलेंगे। यहाँ हमने लिखा है ना मेथड नंबर 1, एक तो मेथड ये तरीका हो गया कैसे हम लोग सेल से कॉस्ट पर और कॉस्ट से सेल पर करके निकालेंगे। तो जरा इसका मेथड बदल कर देखें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कि कितना वो समझ में आता है। जो इजी होगा आप उसका यूज़ करना। तो मिलते हैं फिर, जय हिंद।